है गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आपका मेरे YouTube channel Pooja soni ka volgs पर एक बार फिर से वार्मली वेलकम। और आज हम विनफील्ड की मैंगो जेली बना रहे हैं। तो आज मैं इस जेली की रेसिपी शेयर करूंगी आपके साथ। तो ये देखिए, इस तरीके से कुछ इसका बॉक्स आता है। एक साइड में इसके फ्लेवर्स दे रखे होते हैं, एक साइड में जो इसके बनाने की विधि होती है वो दे रखी होती है, जिससे आप आसानी से इसे घर पर बना सकते हैं बिना किसी की हेल्प के। चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं इसे पैकेट को ओपन कर लेती हूँ। ये मैंने लोकल मार्केट से ही परचेज़ किया है और इसके प्राइस फोर्टी फाइव रुपीज़ है। आप इसे आसानी से लोकल मार्केट से या फिर ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। इसे ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है बनाने में, लगभग एक घंटा लगता है। एक घंटे में ये बनकर रेडी हो जाती है। आप इसे एक घंटे के अंदर सर्व कर सकते हैं। ये मैंने बॉक्स ओपन कर लिया है। इसमें से एक और पैकेट निकलेगा छोटा सा। देखिए, मैं आपको निकाल करके बता रही हूँ। ये शायद आपको कैमरे में नज़र आ रहा होगा। और अब हमें इनको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। देखिए, मैं पूरा ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। आप इस तरीके से ट्रांसफ़र कर लीजिएगा। और वो जो छोटा पैकेट है उसमें से भी, उसे भी कट करके उसे भी इसमें मिक्स कर लीजिएगा। और इनमें जो भी लम्ब्स वगैरह हैं इनको अच्छे से बारीक कर लीजिएगा चम्मच की मदद से। ये देखिए, मैं ये वाला भी काट करके इसमें डाल रही हूँ। ये मैं पूरा ले रही हूँ, पूरा ही लेना है। देखिए, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, इसमें अब बिल्कुल भी लम्स नहीं है। मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से चम्मच की मदद से बारीक कर लिया है। और आपको भी इसी तरीके से इसको अच्छे से बारीक कर लेना है। अब मैं इस कप से मेज़रमेंट करूँगी पानी का। तो एक बाउल लेना है हमको फिर से और उसके अंदर पानी का मेज़रमेंट करना है। मैं इसमें तीन कप पानी ले रही हूँ। वैसे तो ऑलरेडी पैकेट के ऊपर दे रखा होता है कि आपको जित-, जितना पानी उसमें डालना है, पानी की क्वांटिटी दे रखी होती है। तो देखिए, मैंने तीन कप पानी ले लिया है। अब इसे मैं बॉइल्ड होने के लिए रख दूँगी।
ये मैंने पानी को बॉइल्ड होने के लिए रख दिया है। देखिए पानी गर्म हो चुका है। अब हमें पानी को इस पाउडर में थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करना है और इसे इस तरीके से चलाते जाना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे और ये अच्छे से मिक्सअप हो जाए, जिससे कि जेली बहुत अच्छी बन करके रेडी होगी। देखिए इस तरीके से आपको चलाना है। और ट्रस्ट मी गाइस जेली खाने में बहुत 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 टेस्टी लगेगी। और प्लीज़ आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको अच्छी लगे तो मेरे साइड फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। जो जेली हम बच्चों को मार्केट से मंगवा कर देते हैं, वो पता नहीं किस तरीके के पानी से बनी हुई होती है, किस तरीके से बनी हुई होती है। इसलिए आप मार्केट की जेली को परचेज़ करने के बजाय आप घर पर ही बच्चों को इस तरीके से जेली बना कर दीजिए। घर पर जल्द से जल्द बन भी जाएगी और बच्चे भी बाहर की ख़राब चीज़ें और अनहेल्दी चीज़ें खाने से बचे रहेंगे। ये देखिए मैं इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर के पानी मिला रही हूँ और इसे साथ में चलाते भी जा रही हूँ। अब मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा करके सारा पानी मिक्स कर लिया है और जेली का घोल बना करके रेडी कर लिया है। अब हम इसे ट्रे में जमाते हैं और अब हमको जिस भी ट्रे में जमानी है, आपको जिस भी शेप में जमाना है उस तरीके से आप ले लीजिएगा। ये मैं आइस क्यूब्स वाली जो ट्रे होती है उसी के अंदर जेलियाँ जमा रही हूँ। तो इसके अंदर मैं जो हमने घोल बना करके रेडी किया है वो थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल दूँगी।
और ये देखिए मैंने एक जो ट्रे थी उसमें।
जेली का जो घोल है वो डाल दिया है। अब मैं दूसरी ट्रे में डाल रही हूँ। आप जिस किसी भी शेप में जमाना चाहें उस शेप के उस शेप की जो ट्रे वगैरह आती है या फिर शेप के बॉक्सेस आते हैं जिसमें हम आइस क्यूब्स जमाते हैं उसे भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आपके पास जो भी बर्तन है, कटोरी वगैरह, आप उसमें जमा लें। और ये देखिए मैंने सभी में जमा करके रेडी कर लिया है। अब मैं इन्हें ठंडा होने के लिए, जमने के लिए रख दूँगी फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए और इन्हें फ्रीज़र में नहीं रखना है। और ये देखिए अच्छे से जम करके रेडी हो चुकी है हमारी जेली। इसे मैंने आधी घंटे के लिए छोड़ दिया था।
आप चाहें तो एक घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। और देखिए आधे घंटे में ही जम कर के रेडी हो गई है। और आप प्लीज़ ध्यान रखें कि ना फ्रीजर में कभी भी जेली को जमने के लिए ना रखें। आप रूम टेम्परेचर पर ही इसे बाहर ही रखें। और चलिए मैं आपको एक जेली निकाल करके बता देती हूँ अभी। ये देखिए दिखने में भी कितनी सुंदर दिख रही है और खाने में भी इसका टेस्ट उतना ही अच्छा था। और ये फटाफट से बन करके रेडी भी हो गई है, बच्चों को भी बहुत पसंद आई। देखिए मैं एक और जेली आपको निकाल करके बता रही हूँ। आप इस तरीके से चाकू की मदद से पहले चारों कोनों पर चाकू को घुमाइए, उसके बाद ही जेली को निकालिए ताकि अच्छे से निकले। ये देखिए, और ये बिल्कुल बन करके रेडी है। अब मैं इसे आपको कट करके बताऊंगी। देखिए कितनी सॉफ्ट है। चलिए गाइस, मैं इसे अब आपको टेस्ट कर करके बता रही हूँ। इसका टेस्ट बहुत यम्मी है, मुझे तो ये बहुत पसंद आई। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay guys, bye bye.